Hello everyone, physics by CP sir में आप सभी का स्वागत है। आज मैं आपको MATHEMATICAL PHYSICS का लेक्चर नंबर फर्स्ट स्टार्ट करने जा रहा हूँ, जिसमें कि हम मैट्रिक्स के बारे में डिस्कस करेंगे। ठीक है, इससे पहले मैंने आपको अभी बताया नहीं है कि मैथमेटिकल जो फिजिक्स है इसमें सिलेबस क्या है आपका। तो पहले हम सिलेबस की थोड़ी सी ब्रीफ डिस्कस कर लेते हैं। ओके, तो यहाँ मैं बात करता हूँ आपका ये MATHEMATICAL PHYSICS है, नेट का जो एग्ज़ाम होता है आपका उसमें पार्ट बी और पार्ट सी आता है। ठीक है, फिजिक्स का आपका पार्ट जो ए रहता है तो आपका जनरल एप्टीट्यूड रहता है और पार्ट बी से आपका फिजिक्स का यहाँ पर पार्ट रहता है। तो यहाँ से चार से पाँच प्रश्न आपको मिलेंगे, जो कि पार्ट बी होता है तो इसमें साढ़े तीन नंबर का एक प्रश्न होता है। तो टोटल हम चार प्रश्न भी यदि आपके एग्जाम में पूछे जाते हैं तो आपको फोर्टीन मार्क का यहाँ पे मिलेगा। और पार्ट जो सी रहता है ये आपका थोड़ा सा एडवांस फिजिक्स यहाँ पे पूछा जाता है। तो मैथमेटिकल जो फिजिक्स है यहाँ से आपको चार से पाँच प्रश्न देखने को मिलेंगे पाँच नंबर के। यदि चार भी प्रश्न यहाँ से पूछे जाते हैं तो आपको बीस नंबर का वेटेज यहाँ पे मिल जाएगा। टोटल मैं इनको करता हूँ चौदह प्लस यहाँ पर बीस को, तो चौंतीस नंबर का यहाँ पर वेटेज आपको मिलेगा कि मा चौंतीस नंबर का यहाँ पर मटेरियल मिल जाएगा। चौंतीस से अड़तीस चालीस नंबर तक आपको मिलता है। ठीक है, इस MATHEMATICAL PHYSICS से। अब गेट की हम बात करें तो गेट में यहाँ पे चौदह से सोलह मार्क का ये आता है। ठीक है, और जेस्ट की मैं बात करूँ तो सात से आठ मार्क्स का ये क्वेश्चन आता है। ठीक है, ये दोनों ही नेशनल, ये नेशनल एग्जाम हो गए आपके नेट और गेट, और जेस्ट का भी लगता है जो फिजिक्स के जो इंटीग्रेटेड पीएचडी कराते हैं एमएससी प्लस पीएचडी, वो इस जेस्ट के माध्यम से होती है। ठीक है, अब डिस्कस करते हैं सिलेबस में। देखिए मैथमेटिकल जो फिजिक्स का सिलेबस है, सबसे पहला टॉपिक है आपका मैट्रिक्स, जो पार्ट बी में पूछा जाता है, साढ़े तीन नंबर का ये आता है। डिफरेंशियल इक्वेशन टॉपिक है आपका, जो कि पार्ट बी में साढ़े तीन नंबर का आता है। स्पेशियल फंक्शन से भी प्रश्न पूछा जाता है, जो कि पार्ट बी या सी में भी आता है, तीन पॉइंट फाइव का रहेगा या पाँच का रहेगा, इनमें से किसी एक में पूछा जाता है। Dirac delta function part B और पार्ट सी दोनों में पूछा जा सकता है, किसी में भी। कॉम्प्लेक्स एनालिसिस पार्ट बी और पार्ट सी से पूछा जाता है। फोरियर जो सीरीज है वो पार्ट बी में पूछी जाती है, साढ़े तीन नंबर का आपका एक प्रश्न रहेगा। और Fourier transform and Laplace transform, ये दोनों एक साथ ही आ जाते हैं। ठीक है, प्रोबेबिलिटी आती है आपकी पार्ट बी में, जो कि साढ़े तीन नंबर का एक प्रश्न पूछा जाएगा। न्यूमेरिकल टेक्निक्स पार्ट सी से आपका पाँच नंबर का प्रश्न ही बनता है एनी न्यूमेरिकल टेक्निक से।
ग्रीन फंक्शन जो होता है वो भी पाँच नंबर का ही प्रश्न पूछा जाता है, आया तो आपके एग्जाम में। वेक्टर अलजेब्रा से प्रश्न आता ही है, पाँच सॉरी साढ़े तीन नंबर का ये आता है। पार्शियल डिफरेंशियल और ग्रुप थ्योरी, यहाँ से भी आपको एक प्रश्न पाँच नंबर का देखने को मिल जाएगा। ये आपका डिस्कस हो गया सिलेबस। मैट्रिक्स है, डिफरेंशियल इक्वेशन है, स्पेशल फंक्शन है, डिराक डेल्टा फंक्शन है, कॉम्प्लेक्स एनालिसिस है, फोरियर सीरीज है, फोरियर ट्रांसफॉर्म, लाप्लास ट्रांसफॉर्म है, प्रोबेबिलिटी आपको पढ़नी है, न्यूमेरिकल टेक्निक्स है, ग्रीन फंक्शन है, वेक्टर अलजेब्रा है, पार्शियल डिफरेंशियल इक्वेशन है और ग्रुप थ्योरी है, ठीक है। ये थोड़ा सा हमने डिस्कस किया है सिलेबस को। यदि अब किसी को बुक्स के बारे में भी जानना है तो mathematical physics, mathematical method in physics, ये एच के दास की बुक है जो आप फॉलो कर सकते हो, ये आपको आसानी से समझ में आ जाएगी। यदि आप कहीं से भी क्लासें भी नहीं लेते हो तो यहाँ से आप डायरेक्ट इसको पढ़ सकते हो। सेकंड आपकी है mathematical method in physics physical science, ये मेरी एल बाउस की है। ये वाली जो बुक है ये थोड़ी इससे एडवांस है, तो ये आपको थोड़ा सा मतलब इसमें लेंदी मिलेगा जो लैंग्वेज है, तो ये आपको जब ही समझ में आएगी जब कि आप किसी लेक्चर्स को देखते हो, उसके साथ साथ आप इसको लगा सकते हो, ठीक है। नेक्स्ट हो जाती है अर्पकेन, अर्पकेन वेबर की, जो कि एडवांस बुक है, ठीक है। ये वाली जो बुक है वो तो आप लगाना मत, सही बताऊँ, ये आप जब ही लगा सकते हो जब आपने ये सभी लेक्चर सीरीज कंप्लीट की हैं, उसके बाद ये बुक पे आप जाओगे तो ये आपको आसानी से समझ में आएगी। अदरवाइज़ आप ये वाली बुक ट्राई कर सकते हो, first mathematical method in physics H K Das, ये आई I T JAM वाले बच्चे कर सकते हैं, और ये वाली गेट नेट के लिए अच्छी है। और ये अर्पकेन वेबर की आप एडवांस जो बुक है ये आप तभी करें जब आपको इनके बारे में थोड़ी सी ब्रीफ नॉलेज है, ओके, जब आपको आसानी से समझ में आ जाएगी। अब हम स्टार्ट करते हैं आपका फिजिकल ये लेक्चर नंबर वन जो कि मैट्रिक्स का है, ये हम स्टार्ट कर लेते हैं, ठीक है, ओके। सबसे पहले मैं मैट्रिक्स के बारे में आपको बता देता हूँ, मैट्रिक्स होता क्या है। इसकी डेफिनेशन आपको दी है कि it is a square और रेक्टेंगुलर एरे ऑफ नंबर और फंक्शन। क्या मीन्स है इसका, या तो ये स्क्वायर होता है, ठीक है, या ये रेक्टेंगुलर में होता है, और एरे का मतलब होता है अरेंजमेंट किया हुआ है किसका, नंबर और फंक्शन का। मतलब देखिए एग्जांपल में ए यहाँ पे दिया है ए बी सी डी, ये क्या है, टू क्रॉस टू का क्या है, एक मैट्रिक्स है। बी भी एक मैट्रिक्स है, लेकिन ये इसमें क्या है, टू क्रॉस थ्री। टू का मतलब आपका क्या हो गया, जो यहाँ पे टू है वो आपका क्या होता है, टू। टू आपकी होती है रो, मतलब इसमें रो है, ये रो पंक्ति जिनको बोलते हो आप, और ये क्या होते हैं आपके कॉलम होते हैं। दो तो रो हैं, तीन कॉलम हैं, एक दो तीन। इसी प्रकार इसमें दो रो और दो कॉलम, दो रो है गई और दो ही क्या है इसमें कॉलम है, ठीक है। तो ये रो और कॉलम को डिनोट करते हैं। ऑर्डर क्या होता है ऑफ मैट्रिक्स का, इफ यदि M is the number of row, यहाँ पे जो एम है इधर क्या आता है एम, इधर आता है आपका एन, तो एम तो क्या होती है आपकी रो होती है, और एन क्या होता है नंबर ऑफ कॉलम। ये आपके एक कॉलम, दो कॉलम, तीन कॉलम, ये आपके कॉलम होते हैं। तो ऑर्डर क्या लिखोगे आप, एम क्रॉस एन। यहाँ पे दो क्रॉस दो का मैट्रिक्स है, ये दो क्रॉस तीन का मैट्रिक्स है, ये क्या है एम और एन यहाँ पे नंबर ऑफ रो और नंबर ऑफ कॉलम को रिप्रेजेंट करते हैं, ठीक है। जो आपका मैट्रिक्स होता है या तो वो स्क्वायर होगा या आपका रेक्टेंगुलर होगा, ठीक है। Mathematical रिप्रेजेंटेशन ऑफ मैट्रिक्स, इसके बारे में देखते हैं तो ए बराबर A I J M cross N ऐसी फॉर्म में मिलेगा, जिसको आप ऐसा भी कह सकते हो small A I J M cross N. Okay, each entry is called as element of matrix and denoted by A I J, ठीक है। ईच एंट्री मतलब इसमें जो भी प्रत्येक जो एंट्री हमने यहाँ पे की हुई है, ये प्रत्येक जो एंट्री हुई है is called as element of matrix कहते हैं and denoted by A I J. मतलब यहाँ पे जो ए आई जे, आई जे का मतलब क्या होता है, ये A one one, A one two, A two one, A two two, यहाँ पे देखो A one one, A one two, A one three, A two one, A two two, A two three, ऐसा आप कह सकते हो, ठीक है। एम क्रॉस एन आपका क्या है, रो एंड कॉलम, ये हो गया। Here A I J represent the element in ith row and jth column of matrix. देखिए हेयर जो स्मॉल ए और सरफेस में आपको ये दे रखा है आई जे, वो रिप्रेजेंट क्या करते हैं, एलिमेंट करते हैं। जो एलिमेंट है अपने पास किसमें, रो में। आई तो मतलब क्या होगा, आई तो, तो आपकी रो हो गई और एंड जे आपका क्या हो गया, कॉलम हो गया। मतलब कौन सी रो है कौन सा कॉलम है ये बताता है। जैसे कि यहाँ पे देता है ए आई जे, ए यहाँ पे कैसा है वन वन, तो मतलब पहली रो और पहला ही क्या है कॉलम, ठीक है। A square matrix order n cross n having n row and n column represented by, ये देख लो A one one, A one two, A one three, A one N, ऐसा कह सकते हो, A two one, A two two, A two three, A two N, A three one, A three two, A three three, dot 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 three N. और ये इधर से मैं करूँ तो यहाँ पे क्या आ जाएगा, dot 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 A N one, यहाँ A N two, A N three, यहाँ ए एन एन, ठीक है। ये एन क्रॉस एन का क्या है, एक मैट्रिक्स है, बना सकते हो ना ऐसा मैट्रिक्स। यहाँ पे देखिए ए वन वन का मतलब पहली रो पहला कॉलम, ए वन टू का मतलब पहली तो रो और दूसरा कॉलम, ए थ्री टू का मतलब तीसरी तो आपके पास रो है क्योंकि पहली दूसरी तीसरी रो और टू का मतलब दूसरा कॉलम, ठीक है। समझ गए ना ये सभी बातें जो बताई हैं, ठीक है। नेक्स्ट बातें हम करते हैं यहाँ पे। नेक्स्ट बातें आओ, लेट, लेट ए मैट्रिक्स। देखो जैसे कि लेट ए मैट्रिक्स है आपके पास, यहाँ पर ए बराबर है आपके पास, ये बना रखा है मैंने एक मैट्रिक्स, ठीक है, ये समझाने के लिए बना रखे हैं। देखो मैं साइड में बना देता हूँ इसको तो आपको दिक्कत आ जाए, ये साइड में बना देते हैं थोड़ा सा। आइए यहाँ पर देखिए ए बराबर आपका यहाँ पे मैट्रिक्स है A B C D E F G H I, ये आपका क्या है मैट्रिक्स। और मैट्रिक्स कौन सा है, ये तीन क्रॉस तीन का ऐसा मैट्रिक्स है, ठीक है। इसमें मैं बात करूँ इस वाले मैट्रिक्स में, इस वाले मैट्रिक्स में क्या होता है, देखिए ये जो है ना, ये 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 इसका देखो ये वाली, ये जो होती है इसको कहते हैं हम क्या, इसको कहते हैं हम प्रिंसिपल, सॉरी डस्टर है नहीं, चलिए यहीं से हट जाएगा ये। हाँ, इसको क्या कहते हैं आप, प्रिंसिपल डायगोनल एलिमेंट, इसको कहते हो आप प्रिंसिपल डायगोनल एलिमेंट कहते हो इसको, इस वाले को। और जो ये है ना, जो ऊपर वाला है ना, ऊपर वाला, इसको ऑफ डायगोनल एलिमेंट कहोगे। इस नीचे वाले को भी, ये तीन जो अवयव हैं एलिमेंट हैं, इनको भी क्या कहोगे आप, ऑफ डायगोनल एलिमेंट। यही मैंने बताया है इधर कि यहाँ पे जो ये बीच वाला है इसको कह रहे हो आप प्रिंसिपल डायगोनल एलिमेंट, और जो अपर वाले हैं ऊपर और नीचे के, इनको ऑफ डायगोनल एलिमेंट, इसको भी क्या कहोगे ऑफ डायगोनल एलिमेंट। ये एक मैट्रिक्स आपको कंप्लीट मिलता है। फर्स्ट क्या कहते हैं कि एलिमेंट फॉर विच, जिनके लिए एलिमेंट्स हैं आपके पास, विच मतलब जिनके लिए आई बराबर क्या है जे, आई का मान यदि जे के बराबर है तो are known as principal diagonal element and number of principal diagonal element is N cross N matrix in N. देखिए इसका मीन्स क्या हो गया कि मैंने बताया था कि आपको जैसे कि ए कोई मैट्रिक्स है A one one, A one two, A one three, A two one, A two two, A two three, A three one, A three two, A three three, okay. ये तीन क्रॉस तीन का एक मैट्रिक्स है क्योंकि इसमें तीन तो रो हैं और तीन क्या है, कॉलम है आपके पास। तो यहाँ का जो बीच वाला जो है इसको कहते हैं आप principal diagonal, principal diagonal element, ये वाले तीन, A one one, A two two, A three. अब ए वन वन में आपको क्या मिलता है, ए वन वन में आपको आई और जे की वैल्यू बराबर है जैसा कि मैंने बताया है, आर नॉन एज, जिसके लिए आई और जे मतलब रो और कॉलम की जो वैल्यू है वो बराबर है, तो प्रिंसिपल डायगोनल एलिमेंट कहलाता है। Number of principal diagonal element जो तीन क्रॉस तीन का है मतलब एन क्रॉस एन, तो उसका मैट्रिक्स, मैट्रिक्स is N, तो उसमें एलिमेंट कितने हैं एन। इसी प्रकार तीन क्रॉस तीन के में कितने मिलेंगे आपको, तीन, A one one, A one two, A two three, ठीक है। नेक्स्ट एलिमेंट फॉर विच, जिसके लिए I less than J are known as upper triangular element and number of upper triangular element U T E. U T E का मीन्स क्या है, यू टी ई का जो मीन्स है वो है अपर ट्रायंगुलर एलिमेंट, मैंने शॉर्ट में लिखा हुआ है। Four N cross N matrix will be N कोष्टक N minus one divide by two. क्या दिया है, एक फार्मूला बना दिया आपको यहाँ पे, एन कोष्टक एन माइनस वन और डिवाइड बाई टू। ये फॉर्मूला किसका है, ये फॉर्मूला है आपका अपर ट्राई एंगुलर मैट्रिक्स। इसका ये है अपर ट्रायंगुलर मैट्रिक्स का एन कोष्टक N minus one divide by two, मतलब इसमें कितने हैं। अब जब यदि एलिमेंट की बात पूछे अपर ट्रायंगुलर मैट्रिक्स में कितने एलिमेंट है, कोई यदि एन क्रॉस एन का है मैट्रिक्स कैसा है, एन क्रॉस एन का कोई मैट्रिक्स है इसके लिए, तो एन कोष्टक N minus one divide by two इतने होते हैं। यही बातें की हुई है यहाँ पे देखिए, हाँ, कि आई लेस देन जे मतलब आई लेस देन जे मतलब आई का मान जे से क्या है, कम है। जैसे कि आई का मान जे से कम कौन सा है, A one two, A one three, A two three, इनमें आई का मान क्या है, ए आई जे, आई जे तो करते हो इसको ए आई जे, तो आई का मान क्या है, कम है। देखो जे का मान ज़्यादा है, तीन, दो छोटा है, इसी प्रकार। और नीचे वाले अवयव में आपको क्या मिलेगा, आई का मान ज़्यादा मिलेगा, किससे, जे के मान से। इसको कहोगे आप, नीचे वाले को कहोगे लोअर ट्रायंगुलर एलिमेंट, ऊपर वाले को अपर ट्रायंगुलर एलिमेंट। और इनको ज्ञात कैसे करोगे, इस वाले फॉर्मूले से। देखो जैसे यहाँ पे तीन क्रॉस तीन का है तो मैं यहाँ पे एन की वैल्यू क्या करता हूँ, इसमें तीन रख देता हूँ। तीन रखने के बाद आपको क्या मिलेगा, तीन कोष्टक तीन minus one divide by two ये मिलेगा, बराबर कितने मिलेंगे, तीन।
मल्टीप्लाई ऊपर क्या है दो और नीचे दो, दो से दो कैंसिल, बराबर कितना मिल गया तीन। तीन क्या है इसमें एलिमेंट है जो क्या है अपर ट्रायंगुलर एलिमेंट है। ओके, यू टी समझ गए ना। इसमें तीन क्रॉस तीन के में कितने मिलेंगे आपको, तीन ही मिलेंगे। और नीचे देखो elements for which third number आपका आई यदि ज़्यादा है किससे, जैसे are known as lower triangular element and number of lower triangular element L T E. L T का मतलब क्या है, लोअर ट्रायंगुलर एलिमेंट, शॉर्ट में लिखा हुआ है। For N cross N matrix will be N कोष्टक N minus one divide by two. इसके लिए भी सेम ही फॉर्मूला है, क्योंकि ये भी अब जब क्या है समान ही तो हैं, तीन ही ऊपर है तीन ही नीचे है, तीन क्रॉस तीन के में, तो यही फॉर्मूला लग जाएगा जो अभी बताया था। ठीक है, अब है आगे चलते हैं। ये समझ में आई ना बातें? हाँ, आराम से वीडियो को पॉज करके दोबारा देख लेना, ठीक है, समझ में नहीं आए तो। प्रोडक्ट ऑफ मैट्रिक्स देखते हैं। इफ यदि A is a matrix of order M cross N and B is a matrix of order P cross Q, then A B is possible only when N बराबर P and B A is possible only when Q बराबर एम। अब आपको खिचड़ी पक गई होगी दिमाग में <laughs> कि आपको ये क्या बोल दिया सर, हैं। देखो इसका भी इलाज करेंगे, एक सेकंड रुक जाओ यार, थोड़ा सा इसको रब कर देते हैं हम, अभी करते हैं कंप्लीट इसमें, ठीक है। आइए आ जाओ, इसको थोड़ा ऊपर ले लेते हैं। हाँ भाई ये वाली है, क्या कह रहा है, product of matrix A is a matrix of order A, A कोई मैट्रिक्स है, इसका ऑर्डर कितना दे रखा है आपको, देखो एम क्रॉस एन, यहाँ पे क्या दे रखा है M cross N, okay. B is a matrix, B कोई मैट्रिक्स है, बी भी कोई मैट्रिक्स है, और जिसका ऑर्डर दे रखा है पी क्रॉस क्यू, क्या दे रखा है P cross Q, okay. Then A B is possible, then A B, A B मतलब मल्टीपल हो रहा है ए बी, है ना। ये पॉसिबल कब होगा, इज पॉसिबल, ये पॉसिबल कब होगा, is possible only when N बराबर पी, मतलब जो एन है ये पी के बराबर होना चाहिए, मतलब ये वाला देखो, ये वाला इस पी के बराबर हो, मतलब यहाँ पे क्या हो जाए एन बराबर पी हो जाए, तो आपको क्या मिलेगा, तो इसका ए बी आप कर पाओगे, मल्टीपल हो जाएगा, ठीक है। And B A is possible, और यदि मैं बी ए की बात करूँ, अब मैं पहले बी को ले लेता हूँ, देखो इधर पहले क्या ले लिया मैंने, बी ले लिया, बी ये था पी इंटू क्यू, ओके, और ए क्या था आपका, ए आपका ये था, और अब इसमें क्या बोल रहा है वो, क्यू बराबर यदि एम हो जाए जब पॉसिबल है, ये क्यू ये वाला इस पहले वाले से बराबर हो जाए क्यू बराबर एम। Then हम कर सकते हैं इसमें सेकंड वाला इसमें बराबर हो गया, ठीक है। ये होता है इसमें खेल, जब ही यहाँ पे बी ए क्या हो जाएगा, पॉसिबल हो जाएगा, ठीक है। समझ में आया? नहीं समझ में आया मुझे पता है, थोड़ा सा आप ध्यान लगाओ। देखो ए मैट्रिक्स है, इसमें एम क्रॉस एन है, एम क्या है यहाँ पे, एम क्या है भाई, भूल गए क्या, अभी बताया था थोड़ी देर पहले, समझ रहे हो कुछ बातों को, हैं नहीं समझे? <laughs> समझो, ये एम क्या होता है, रो, ये क्या होता है, कॉलम, ये क्या होता है, रो, ये क्या होता है, कॉलम। यदि पहले मैट्रिक्स का जो कॉलम है वो दूसरे मैट्रिक्स की रो के यदि इक्वल है तो हम क्या कर सकते हैं, ए बी कर सकते हैं, दोनों का मल्टीपल कर सकते हैं। ये सत्य बातें हो जाएंगी, क्योंकि एन की जो, जो कॉलम है वो इसके रो के बराबर हैं। यही तो बातें कही है एन बराबर पी, इसका मतलब ये नहीं है कि एन को बराबर पी, समझ रहे हो ना, रो बराबर इसका तो इसका तो कॉलम, पहले का कॉलम दूसरे का क्या आ जाएगा, रो, उसके क्या है बराबर है, जब ही ए बी पॉसिबल है। इसी प्रकार यदि हम बी ए हमको करना है तो पहले बी लिखो फिर ए लिखो। अब बी में दो, इसका क्या है, ये ये क्या है रो, ये क्या है कॉलम, इसका कॉलम और इसका रो, यदि ये क्या है दोनों क्या हो जाए बराबर हो जाए तो ये क्या हो जाएगा बी ए पॉसिबल। बताया था ना क्यू बराबर क्या है एम, यही वाली कंडीशन थी, देख लो यहाँ पे क्यू बराबर एम। ओके, ये प्रोडक्ट करने के तरीके होते हैं, ठीक, ये प्रोडक्ट करने के तरीके होते हैं। देखिए यहाँ पे भी दिया हुआ है, ये देख लो तुम, देख लो भाई, ये भी देख लो तुम। देखो ए बराबर तीन क्रॉस दो का है एंड बी बराबर तीन क्रॉस तीन का है, तो ती इसका क्या है ये दो और तीन, तो ए बी क्या है, ए बी देखो ए बी पॉसिबल नहीं हो रहा, क्यों नहीं हो रहा, क्योंकि इसका जो पहले का जो दूसरा है ना ये एम क्रॉस एन, एन क्या है कॉलम, इसकी रो के बराबर नहीं है, क्योंकि दो बराबर तीन की थोड़ी है, तो not possible. पर बी ए पॉसिबल हो जाएगा, बी ए पॉसिबल हो जाएगा, क्योंकि इसको मैं जस्ट अपोजिट करूं तो इसका जो ये है तीन, इसका, इसका क्या है ये कॉलम, इसकी रो के इक्वल है, इसलिए ये पॉसिबल है। ए बी पॉसिबल नहीं है लेकिन बी ए पॉसिबल हो जाएगा, समझ गए ना। ये काम आपको करना है, मतलब कोई भी मैट्रिक्स दिया हुआ हो उसमें एम क्रॉस एन और पी क्रॉस क्यू, यदि दूसरा दिया पी क्रॉस क्यू तो एन बराबर पी के, और यदि उल्टा लिखा है तो यहाँ पे पी और क्रॉस क्यू, और यहाँ पे दूसरा दे रखा है एम क्रॉस एन तो क्यू बराबर एम के होना चाहिए। समझ रहे हो ना बातों को। अब इसमें हम टाइप ऑफ मैट्रिक्स को करेंगे। तो टाइप ऑफ मैट्रिक्स भी पढ़ना है अपने को, ठीक है। तो आज के लिए इतना ही हम देख लेते हैं। और यदि वीडियो आपको अच्छी लगी हो तो चैनल को आप लाइक करो, इसी हिसाब से हम पढ़ाएंगे। और सब्सक्राइब कर लीजिए, सब्सक्राइब कर लीजिए और अपने दोस्त यारों तक भेज दीजिए, क्योंकि यहाँ पे मैं मैट्रिक्स को पूरी कंप्लीट डेफिनेशन के साथ पढ़ाने वाला हूँ। तो इसी यूट्यूब चैनल पर यह क्लासेज आपकी रहेंगी। ये lecture नंबर वन आज आपका कंप्लीट होता है। और कमेंट करके बताना कुछ यहाँ पे क्या आपको मतलब समझ में नहीं आया, उसको हम सेकंड वाली क्लास में फिर से थोड़ा रिवाइज कर देंगे। बस दस मिनट आपको थोड़ा सा मतलब इनकी प्रॉपर्टीज आपको सब पढ़नी है, ठीक है। ये बीस बाईस मिनट की हमारी क्लास रहा करेगी और रेगुलर क्लास रहेगी, ठीक है। इसी हिसाब से मैं पढ़ाऊँगा, समझा के आराम से, कोई दिक्कत नहीं आएगी आपको। Thank you, धन्यवाद। जय श्री कृष्णा, राधे राधे।